साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। हमारा देश विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और यहाँ पर खूबसूरती यह है कि समय समय पर चुनाव की सरगर्मी चलती रहती है, कि समय समय पर यहाँ पर चुनाव भी चलते रहते हैं। कभी प्रधानी, कभी पंचायत, कभी विधानसभा, कभी लोकसभा, कभी राज्यसभा और कभी निकाय चुनाव। हर तरह के चुनाव यहाँ पर चलते रहते हैं और चुनाव के चलते सरगर्मियों का जो माहौल है वो लगातार चर्चा बना रहता है, क्योंकि यहाँ पर जो भी मामले होते हैं, जो भी बातें होती हैं, आरोप प्रत्यारोप का दौर की बात करें, चाहे बयानबाजी की बात करें, चाहे गठबंधन की बात करें, चाहे बिखराव की बात करें, यहाँ हर मामला चर्चा का विषय बन जाता है। और चाहे धार्मिक बातों की बात करें, कभी धार्मिक मुद्दे उठाए जाते हैं तो कभी जनता के मुद्दे पर। कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण ये भी है कि निकाय चुनाव अब उत्तर प्रदेश में आ गया है। बाईसवें निकाय चुनाव होने वाला है और संभावित बताया जा रहा है कि नवंबर दिसंबर, यानी नवंबर का आखिरी सप्ताह और दिसंबर का शुरुआती दो सप्ताह में चुनाव हो सकते हैं। इस तरह की चर्चा हो रही है, सूत्र बताते हैं। हालांकि अब तक कोई घोषणा चुनाव आयोग की तरफ से नहीं हुई है, पर एक संभावित तिथि और एक अंदाजा बताया जा रहा है कि नवंबर दिसंबर में निकाय चुनाव होना लाजमी है। है क्या कि पिछला जो कार्यकाल था 2017 का, वो अक्टूबर में ख़त्म हो रहा है। उसको देखते हुए यहाँ पर नवंबर दिसंबर में चुनाव की पटकथा रची जा सकती है और चुनाव हो गए। पर इसके अलग चुनाव की इस बार थोड़ा सा दिलचस्प है। दिलचस्प इसलिए है क्योंकि इस बार जो चुनाव है शहरी निकाय का, नगर निकाय का, वो छः सौ बावन सीटों पर नहीं होना है, बल्कि अब बार ये चुनाव सात सौ चौंतीस सीटों पर होने जा रहा है। सात सौ चौंतीस सीटें मतलब, क्योंकि अगर हम चुनाव की बात करें तो पिछला चुनाव जो हुआ था वो छह सौ बावन सीटों पर हुआ था। इस बार चुनाव जो हो रहा है वो सात सौ चौंतीस सीटों पर हो रहा है। कारण केवल एक कि बयासी निकाय बढ़ा दिए गए। जो नगर निगम पहले सोलह होते थे वो नगर निगम सत्रह हो गए हैं। जो नगर पाल, अगर हम बात करें नगर निकाय की, तो वो उनमें बढ़ोतरी इसलिए हुई है क्योंकि परिसीमन भी यहाँ पर अलग किया गया है और परिसीमन के चलते यहाँ पर जो व्यवस्थाएं हैं वो यहाँ पर बदली हैं। बयासी नगर निकाय बढ़ गए हैं, तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो छः सौ बावन की जगह सात सौ चौंतीस हो गई। हुआ कैसे? मैंने बताया कि नगर निगम जो पहले सोलह हुआ, हुआ करते थे वो सत्रह हो गए हैं। नगर पालिका जो पहले महज एक सौ अंठानवे थी वो दो सौ हो गई है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, नगर पंचायत, उनमें वृद्धि हुई है, वो वृद्धि हुई है लगभग लगभग उन्यासी उन्यासी नगर पंचायतों में वृद्धि के चलते यहाँ पर जो नया जो आंकड़ा निकल कर आया है नगर निकाय चुनाव का, वो है कि इस बार नगर निकाय चुनाव सात सौ चौंतीस निकाय पर होने वाला है।
इन सात सौ चौंतीस निकाय में तमाम तरह की चीज़ें सामने आने वाली हैं। है क्या जो अगर निकाय चुनाव की बात करें तो मोहल्ले का चुनाव कहलाता है, पार्षदी चुनाव होता है, चेयरमैनी चुनाव होता है, नगरपालिका चुनाव होता है और मेयर का चुनाव होता है, महापौर यानी। पर ये चुनाव अगर बात देखा जाए तो लोकसभा, विधानसभा, प्रधानी चुनाव से हटकर है। हटके इसलिए है क्योंकि इस चुनाव को मोहल्ले का चुनाव इसलिए बोला जाता है, जो भी पार्षद चुनाव में जीतता है या जो भी खड़ा होता है उसकी भूमिका अपनी कॉलोनी में, अपने क्षेत्र में, अपने पार्षदी क्षेत्र में होना बहुत जरूरी है, जहां से वो लड़ रहा है। और कहा जाता है जिसकी पकड़ गेट से लेके और रसोई तक होती है तभी वो पार्षद बन सकता है। ऐसी विचारधारा के साथ हमारे देश में पार्षदी चुनाव होते आए हैं और समीकरण भी ऐसे ही बताए जाते हैं जिसका जो हर सुख दुख में शामिल हो, जिसकी पहुंच अंदर तक हो, जिसको परिवार का बच्चे से लेके बड़ा तक जानता हो, उसके कामों को जानता हो, समय समय पर अगर उसको बुलाया जाए तो वो एक नेता नहीं बल्कि एक परिवार के सदस्य बनकर वहाँ पहुँचता हो, उसी लोगों को यहाँ पर लोग चुनाव में जिताते हैं। हालांकि कहा जाता है कि चुनाव में पार्टियां टिकट भी देती है। भाई 2012 में टिकट नहीं दिए थे, 2012 के अगर बात करें तो चुनाव चिन्ह नहीं दिए गए थे, पर 17 में फिर चुनाव चिन्ह दिए गए और उस बार 22 से फिर चुनाव चिन्ह दिए जा रहे हैं। और कहा जाता है कि एक बार और स्पष्ट है कि यहाँ पर टिकट की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। बहुत सारे लोग निर्दलीय जीत कर आते हैं क्योंकि उनकी जो छवि है वो अपने क्षेत्र में जहाँ से चुनाव लड़ रहा है सभासदी क्षेत्र में बहुत बेहतर होती है, जिसका फायदा उनको मिलता है। टिकट की दावेदारी, टिकट मिलना वो अलग बात है, किसी को बीजेपी का मिलता है, किसी कांग्रेस को मिलता है, किसी सपा का मिलता है, किसी को आम आदमी पार्टी का मिलता है और किसी को अन्य पार्टी का मिलता है। और जब किसी की पार्टी का नहीं मिलता तो निर्दलीय भी जीत जाता है और निर्दलीय भी लोग जीतते हैं। वो ये बात स्पष्ट गवाह है कि इस चुनाव में पार्टियों की भूमिका बहुत बड़ी नहीं होती है। आपका, आप किसी पार्टी से लड़ें, टिकट किसी पार्टी से हो और पार्टी से नहीं भी मिलता है, किसी राजनीतिक दल से नहीं मिलता, तब भी आप अगर निर्दलीय लड़ते हो, आपकी छवि अच्छी है, आप लोगों के लिए जाते हैं, आपकी पहुंच उस घर की रसोई से लेके सब जगह है और साथ ही साथ आपको परिवार का हर आदमी जानता है, तो निश्चित रूप से यहाँ पर आपको लाभ मिलेगा, आप चुनाव जीत जाएंगे। पार्टी भले ही आपको सत्ताधारी दे अथवा ना दे, आपको विपक्ष की सीट, आपको विपक्ष का टिकट मिले अथवा ना मिले, पर यहाँ पर समीकरण जो वो बताते हैं वे बताते हैं ये मोहल्ले का चुनाव है और इसी तरह लोग जीतते हैं। अगर महा महापौर की बात करें तो महापौर के लिए चूंकि पूरा नगर का वो महापौर होता है, मेयर होता है, तो उसके लिए सारे वार्ड, सारे लोग उसके अपने होते हैं और यहाँ पर भी महापौर की छवि के साथ न्याय करते हुए उसको आगे बढ़ना होता है। और जिस इंसान की एक छवि होती है, कम से कम उस छवि, वो अगर छवि प्रादेशिक स्तर पर ना हो, अगर वो छवि जिले स्तर पर भी होती है और साफ छवि वाला आदमी होता है, बेहतर काम करने वाला आदमी होता है, विद्या से पूर्ण होता है, विद्वान होता है और समय समय पर लोगों के लिए खड़ा होने वाला होता है, तो यहाँ पर भी ये चुनाव भी महत्वपूर्ण है। व्यक्तिगत चुनाव हो जाता है और वही आदमी जीतता है। यहाँ पर भी जो पार्टी की वैल्यू है वो बहुत अंदेशा नहीं रहता। हालांकि मैं मानता हूँ कि पार्टी का अपना एक वोट बैंक है और लोग बीजेपी, सपा, भाजपा, कांग्रेस देख के चुनाव में वोट भी करते हैं, पर कहीं ना कहीं पार्टी से साथ साथ आप अगर आपकी खुद स्वयं की छवि अच्छी नहीं है तो फिर आप इस चुनाव में अपने आप को जीतने का हकदार नहीं मान सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह भी है कि जो हम अगर नगर पालिका की बात करें, नगर पालिका यानी जो नगर पालिका धीरे धीरे अपग्रेड हो जाती है, अच्छी हो जाती है, वहाँ पर जब जनसंख्या बढ़ जाती है, जहाँ विकास की बात होती होने लगती है तो उसको नगर निगम बना देता है। पर नगर पालिका भी महत्वपूर्ण है और नगर पालिका में भी चुनाव हमेशा से महत्वपूर्ण होता आया है। और नगर पालिका का जो विकास का ढांचा है वो नगर निगम से थोड़ा सा अलग है, क्योंकि अगर देखा जाए तो नगर निगम का छोटा प्रारूप नगर पालिका है। खैर अगर उस नगर पालिका से भी अगर नीचे आएंगे तो वो पालिका है, वो है नगर पंचायत। जी हाँ, नगर पंचायत जैसे लखनऊ के आसपास नगर पंचायत में बक्सी तालाब हो गया, या जो आपकी माल हो गया, मलिहाबाद हो गया, टोंजा महोना, ये आसपास की नगर पंचायत है लखनऊ की, राजधानी लखनऊ की। तो इसके साथ ही जो अन्य जिलों की नगर पंचायतें भी है वो भी अलग अलग हैं, और कहीं पर नौ है, कहीं पर छः है, कहीं पर सात, इस तरह से नगर पंचायत होती हैं। और नगर पंचायतों में चेयरमैन जो पद होता है वो भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, और चेयरमैन वही बनता है जिसको पार्टी तो एक पार्टी का पक्ष तो मिलता ही मिलता है, जो पार्टी का टिकट वो रहते ही रहता है, साथ ही साथ उसकी भी व्यक्तिगत छवि यहाँ पर काम आती है। अगर उसने जनता के लिए काम किया है, अगर उसकी छवि साफ साफ है, अगर वो लगातार प्रयास बेहतर कर रहा है तो निश्चित रूप से उसको यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा। साथ ही साथ जो अभी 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 है सत्ता पे आसीन है, कुर्सियों पे विराजमान है नगर पंचायत में चेयरमैन की, उनके अगर काम खराब रहे तो निश्चित रूप से उनका भी किसी पार्टी टिकट लेके आए, उनका जीतना लगभग तय नहीं माना जा सकता है। पर अगर उन्होंने काम बेहतर किया है और एक ही अगर सत्ता पक्ष का टिकट भी लेके आते हैं, अगर विपक्ष का टिकट भी लेके आते हैं और काम बेहतर करते हैं तो निश्चित रूप से उनको यह फायदा मिलता है। अब अगर हम राजनीतिक समीकरण की बात करें तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो निकाय चुनाव है, इस हमारे उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो इस बार जो निकाय चुनाव का जो व्यवस्था है वो थोड़ी अलग है, क्योंकि निकाय चुनाव में परिसीमन भी आया है, सीटें का भी बदली जाएंगी, किसको कहाँ पर क्या सीटें लगेंगी, कहाँ पर सामान्य रहेगी, कहाँ पर महिला रहेगी, कहाँ पर एससी रहेगी, कहाँ पर दलित रहेगी और तमाम कहाँ मुस्लिम वर्ग की रहेगी, तमाम तरह की यहाँ पर परिसीमन और आरक्षण की बात होती है और ये लागू भी होता है। उसके हिसाब से ही वहाँ पर प्रत्याशी अपनी जीत की ताल ठोसते हैं, अपनी पर्सनली लड़ने की ताल ठोकते हैं, नगर पंचायत लड़ने की ताल ठोकते हैं। पर यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण ये है कि यहाँ पर सबसे बड़ा वोट बैंक, अगर हम उत्तर प्रदेश की सबसे बड़े बड़े वोट बैंक की बात करें तो वोट बैंक है वो है दलित वर्ग, बयालीस परसेंट से ज़्यादा। यानी अगर दलित वर्ग ने आपको वोट दे दिया तो आपकी जीत को कोई रोक नहीं सकता। पर चूंकि यहाँ पर निकाय चुनाव में विधानसभा चुनाव नहीं है, निकाय चुनाव यहाँ अलग है, क्योंकि यहाँ निकाय चुनाव में विधानसभा चुनाव की बात करें, अगर उससे तुलना करें तो विधानसभा चुनाव में एक विधानसभा का देखा जाता है, पूरा प्रारूप देखा जाता है और वहाँ पर कौन कितने प्रतिशत में है उस हिसाब से प्रत्याशी उतारे जाते हैं। पर चूंकि यहाँ पर चेयरमैन है, चेयर के हिसाब से टिकट किसको मिलना है, टिकट जो बहुल्य होता है उसी हिसाब से परिसीमन, उसी हिसाब से आरक्षण होता है और उसी हिसाब से टिकट दिए जाते हैं और फिर वही जाति का इंसान वहाँ पर जीत के आता है जिसकी वहाँ पर बहुमत ज़्यादा है, जिसके वहाँ जो लोग ज़्यादा हैं। और यहाँ पर अलग अलग चेयरमैन का या अलग अलग नगर पंचायतों का, अलग अलग नगर पालिका का, अलग अलग नगर निगम का अपना एक आंकड़ा है, अपना एक वोट बैंक है, अपनी एक वोट व्यवस्थाएँ हैं कि कहाँ पर कौन वर्ग कितना है। दलित वर्ग की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है, ब्राह्मण वर्ग की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है, यादव वर्ग भी है, एस सी एस टी वर्ग भी है, सामान्य वर्ग भी है, सबके अपने अपने एक वोट बैंक है। और वोट बैंक यहाँ पर मैंने आपको बताया कि यहाँ पर यहाँ पर पार्टी टिकट तो होना आवश्यक है ही है, साथ ही साथ यहाँ पर जो व्यक्तिगत आपकी छवि है वो भी यहाँ पर दमदार होनी बहुत ज़रूरी है। और पार्टियाँ भी यही सोचती है कि हमें वो प्रत्याशी चुनना पड़े जो पार्टी के टिकट उस पर निर्वाह करने के साथ साथ उसकी खुद की छवि इतनी बेहतर हो कि अगर पार्टी का वोट भी उसको मिले और उसका खुद का वोट भी मिले तो निश्चित रूप से वो सत्ता की कुर्सी पर आसन हो सके। क्योंकि निकाय वो व्यवस्था है जहाँ से धीरे धीरे विकास की पगडंडी हम चल के आगे बढ़ते हैं। छोटी इकाई अगर हम बात करें तो लोकसभा यानी पूरा लोकसभा, बड़ी लोकसभा, लोकसभा के अंदर फिर विधानसभा, विधानसभा के बाद फिर आपकी आती है, वो आती है नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत और सबसे छोटी इकाई पार्षद। पार्षद जो एक वार्ड बाई वार्ड होते हैं, अपने वार्ड का प्रतिनिधित्व करते हैं, अपने वार्ड के विकास की बात करते हैं, उनके वार्ड के नाम से निधि आती है, वही वहाँ पर प्लान करते हैं किस तरह से हमको विकास करना है, किस तरह हमको लोगों को फ़ायदा पहुँचाना है, किस तरह हमको जो वहाँ पर जो दैनिक ज़रूरतें की चीज़ें हैं, जो बेसिक नीड्स हैं, चाहे सड़क की बात करें, चाहे पानी की बात करें, चाहे निकासी की बात करें, चाहे स्वच्छता अभियान की बात करें और चाहे बेहतर परिवेश की बात करें, चाहे बेहतर विकास की बात करें, वहाँ पर वो जिम्मेदारी पार्षद की होती है। यानी सबसे छोटी इकाई अगर निकाय निकाय मानी जाए तो वो होती है पार्षद, पर उतनी ही महत्वपूर्ण, क्योंकि जब बाढ़ बेहतर बनेंगे, जब बाढ़ से ऊपर जाएंगे तभी नगर पंचायत बेहतर बनेगी, और जब नगर पंचायत बेहतर बनेगी और तभी आपका जिला बेहतर बनेगा, जब जिला बेहतर बनेगा तभी विधानसभा बेहतर बनेगी, जब बेहतर विधानसभा बनेगी तभी बेहतर लोकसभा बन सकेगी। एक पगडंडी है विकास की जिसकी सबसे आखिरी धुरी वो पार्षदी है। यानी अगर आप बाढ़ का विकास, अगर हम राजधानी लखनऊ की बात करें, 110 वार्ड है। 110 वार्ड में अगर 110 सभी वार्ड सम्मिलित रूप से एक साथ विकास की धारा में आगे बढ़ते चले जाएंगे, साफ सफाई चाहे वो रोड की बात हो, चाहे पानी निकासी की बात हो, चाहे पेयजल की बात हो, चाहे विद्युत व्यवस्था की बात हो, अगर बेहतर होगी तो निश्चित रूप से लखनऊ को स्मार्ट सिटी बनने से कोई नहीं रोक सकता। पर यहाँ पर सामूहिक रूप से सभी वार्ड के लोगों का, उस वार्ड के पार्षद का ये दायित्व बनता है कि अगर आप बेहतर करेंगे निश्चित रूप से उससे पूरा जिला ही फायदे में रहेगा।
अब हम जरा पार्टी समीकरण की बात कर लें तो इस इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जो पिछला अगर सत्रह की बात करें तो सोलह नगर निगम चुनाव वो मेयर थे और सोलह नगर निगम में उनके जो मेयर जीत के आए थे वो जीत के आए थे चौदह। चौदह उनको जीते थे और दो बहुजन समाज पार्टी जीते थे। समाजवादी पार्टी को कोई मेयर का पद नहीं मिल पाया था। पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि समाजवादी पार्टी ने एक मेहनत के तहत ये विपक्ष होने के बावजूद बहुत बेहतर परिणाम लाए थे और लगभग लगभग कई जगह भारतीय जनता पार्टी को टक्कर भी दी थी। तो इस बार जो चुनाव है वो मुख्य रूप से देखा जा रहा है तो भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच में रहने वाला है। पर साथ ही साथ जो रालोद है या जो सुभाषपा है या जो आम आदमी पार्टी, ये भी ये भी कहीं ना कहीं यहाँ पर सत्ता पक्ष और विपक्ष की खास धुरी यानी समाजवादी पार्टी की नींदें हराम करने की तैयारी में लगी हुई है। क्योंकि अभी रालोद ने हाल में ही जो कि समाजवादी पार्टी गठबंधन में शामिल है, उसने कहा था, जो वहाँ के वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष ने एक बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि आने वाला चुनाव रालोद अकेले लड़ेगी और रालोद चाहती है कि वो संगठन मजबूत करे और संगठन को मजबूत करने के लिए पार्षदीय स्तर पर तक चुनाव बेहतर करना जरूरी है। और जब हम चुनाव लड़ेंगे, जब हमारे लोग उतरेंगे तो निश्चित रूप से हमारा संगठन मजबूत होगा। तो ये रालोद की व्यवस्था है। सुभाषपा चूंकि अलग हो चुकी है, सुभाषपा किसके साथ आती है, फिलहाल सुभाषपा भाई अकेले लड़ने का यहाँ पर एक योजना है। तो भाई आम आदमी पार्टी यूपी चुनाव के तहत भी बाईस का यूपी चुनाव दो हज़ार बाईस की कार के तरह ही यहाँ पर सारी सीटों पर लड़ने वाली है। अगर हम बात करें तो आम आदमी पार्टी को दो हज़ार सत्रह के निकाय चुनाव में भी अगर जिस हिसाब से उनकी लगातार प्रगति हो रही थी तो ठीक ठाक सीटें मिली थी, चाहे नगर पंचायत की हो चाहे सभासदी की हो। हालांकि वो करिश्मा नहीं दोहरा पाई जिसकी उम्मीद कर सकते, पर वो समय अलग था। आज से पाँच साल पहले आम आदमी पार्टी सक्रिय उतनी नहीं थी जितना आज आज के समय में आम आदमी पार्टी सक्रिय है। और लगातार आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता सड़कों पर उतरकर एक संदेश दे रहे हैं कि अगर समाजवादी पार्टी, अगर कांग्रेस पार्टी या अन्य पार्टियां विपक्ष के रूप में सड़कों पर अगर कम निष्क्रिय नजर आएंगी तो वो जो क्षतिपूर्ति है वो आम आदमी पार्टी करती नजर आएगी। और आम आदमी पार्टी फिलहाल हम देख रहे हैं कि आम आदमी पार्टी राज्यसभा सांसद संजय सिंह के नेतृत्व में लगातार यहाँ पर प्रयास करती नजर आ रही है और लगातार अपनी ज़मीन तलाश रही है कि आने वाले समय में हम बेहतर परिणाम सामने लाएं। क्योंकि अगर बेहतर परिणाम सामने लाना है तो आपको एक बात स्पष्ट करनी होगी कि मेहनत भी करनी पड़ेगी, संगठन भी मजबूत करना पड़ेगा और पूरी मुस्तैदी और पूरी जिम्मेदारी के साथ ये चुनाव लड़ना पड़ेगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो प्रत्याशी का चयन है वो भी बहुत आवश्यक है। अगर प्रत्याशी का चयन बेहतर होगा तो निश्चित रूप से आपके जो वोट, आपके जो परिणाम है वो बेहतर आएंगे। क्योंकि अगर प्रत्याशी आपने जनता के बीच का नहीं चुना, अगर प्रत्याशी आपने उन क्षेत्र के लोगों का नहीं चुना, अगर प्रत्याशी आपने जनप्रिय नहीं चुना, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर परिणाम जो है वो भी खराब हो सकते हैं।
तो यहाँ पर अगर निकाय चुनाव की बात करें तो यहाँ पर बहुत संजीदगी के साथ और गंभीरता के साथ चुनाव लड़ना है। कहा जा रहा है कि जो निकाय चुनाव उत्तर प्रदेश का है ये 2024 के पहले का सेमीफाइनल है। कह सकते हैं, कह सकते हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश के रास्ते ही केंद्र की कुर्सी जाती है। अगर आपको केंद्र में सत्ता बचानी है या सरकार बनानी है तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों पर आपको चमत्कार करना होगा, जो चमत्कार भारतीय जनता पार्टी 2014 में और 2019 में कर चुकी है। उसी चमत्कार के कारण भारतीय जनता पार्टी को केंद्र में सत्ता में बैठने का लाभ मिला, सत्ता तक पहुंची। तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो सेमीफाइनल के रूप में देखा जा रहा है और यहाँ पर मैंने आपको बताया कि पार्टी के साथ साथ व्यक्तिगत छवि भी होना बहुत जरूरी है और साथ ही साथ जो पार्षदी स्तर हो गया ये विकास की सबसे आखिरी धुरी है और यहीं से विकास की पटकथा लिखी जाती है। जब वार्ड बेहतर होंगे तो फिर जिला बेहतर होगा, नगर निगम बेहतर होगा, नगर पंचायतें बेहतर होंगी और तब विधानसभा बेहतर होगी, उस तब लोकसभा भी बेहतर हो सकेगी। स्मार्ट सिटी की हम लोग बात करते हैं, स्मार्ट सिटी की, के जो एक ढांचे में स्मार्ट सिटी की जो परिकल्पना में आपको पार्षदीय स्तर पर बेहतर प्रयास करने पड़ेंगे। और मेरा मानना ये है कि निकाय चुनाव बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है और मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रत्याशी का चयन भी बहुत बेहतर होगा। जब एक अच्छा प्रत्याशी चुनाव में उतरेगा और वो जीत कर आएगा तो निश्चित रूप से जो विकास की हम लोग परिकल्पना सोचते हैं, विकास की बात हम लोग करते हैं, वो करते नजर आएंगे। आने वाले समय में किसको यहाँ पर ज़्यादा सीटें मिलती हैं, किसको कम मिलती हैं, वो फिलहाल भविष्य के गर्भ में है। पर जिस तरह से यहाँ पर बीजेपी काम कर रही है, जिस तरह से यहाँ पर आम आदमी पार्टी काम कर रही है, तो कुछ फायदा आम आदमी पार्टी को भी यहाँ मिलने वाला है। बाकी समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, बसपा और रालोद, सुभाषपा भी पार्टियां अपना दमखम यहाँ पर नज़ारे लगाती नजर आएंगी। पर निश्चित रूप से यहाँ पर निकाय चुनाव के माध्यम से एक बात तो स्पष्ट हो जाएगी कि जनता जिसको चाहती है उसको वोट देती है और साथ ही साथ ये बताएगा कि 2024 का चुनाव किस पार्टी के लिए कितना चुनौती वाला होने वाला है। अगर निकाय चुनाव में बेहतर परिणाम लाए तो शायद 2024 की राह में कुछ फायदा मिल सके और अगर निकाय चुनाव खराब हुआ तो निश्चित रूप से यहाँ पर चुनौती और बड़ी होने वाली है। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार। ठीक है सर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं।